दोस्तों बात करें अगर camera ही तो हम इसे सब camera यूज़ करते हैं ऐसे में camera के इंतरगत specification में megapixel भी होता है sensor भी होते हैं बहुत सारे specification होते हैं उसमें एक aperture भी होता है जहां पर लिखा रहता है f1.8, f1.9 या फिर कुछ भी aperture हो पर लिखा रहता है तो ऐसे में कि आप लोग जानते हैं कि aperture क्या होता है camera के इंतरगत दोस्तों आज किस वडियो को पूरे देखते रही क्यूंकि आज कि इस वडियो में आपसे बात काने वाला हूँ camera के aperture के बारे में नमस्कार दोस्तों मेरा नाम हर Connie अए अगर दें इस विडियो आपको स्थ और भाग पे इसे विडियो को दोस्तों हर आप लोगोंने कैमेरा यूजचे यह आद उडैंट हमेरा की स्पैसिपडिकेशन देखा हो गे तो वहां पे तो कहीं न कहीं लिखा जरूर होगा कि इसके aperture f1.2 है या फिर f1.9 है फिर f1.9 है फिर f1.3 है ऐसा कुछ लिखा रहता है लेकिन ऐसे में कि आप लोग जानते हैं जो aperture लिखा रहता है f1.9 है f1.8 है फिर कुछ भी तो यह क्या होता है जोस्तों मैं आपको सिंपल भी हम समझाना चाहता हूं कि aperture क्या होता है example के तो आप फोटोग्राफी करना चाहते है एक एक अपनी camera से तो आप आपके फोटोग्राफी में light एक अहम रूल अदा करता है picture camera camera ले के숙ट की कैमेरे की फोटोगराफी कीСпो सारा स्पेसिप्यकान देखने को मिलता है जिसरे आपको sensor दखने को मिल जाता है xiggle speed भी आपको festival धेखने को मिल जाता है या पे आपरचयू यहांपर द देखने को मिल जाता है तो कि भी तबात करें camera की आप ISO को 100, 200, 300, 400, मतलब आपका कैमरा जितना तक सपोर्ट करता हैं, जिसके मादम से लाइटिंग को बढ़ा भी सकते हैं, कम भी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों एक लाइट अहम रोल अधा करती है फोटोग्राफिक अंतरकत, एक्जामपल को दोर पर पर आप फोटो कर रहें, एक लाइट खान पर आपका फोटो ठीक नहीं आएगा, और आपका लाइट बहुत जाता तो आप भी फोटो ठीक नहीं आएगा, तो यहां पे इन और आपने सटर स्पीड के बारे में तो सुनाही होगा, कि अविन सबर प्रड़ की एक सेकंड के लिए आपका कामरा खुला रहेगा, मतलों उसके जिटना लाइट आएगा उसके पाज आपका फोटो प्रोडूस कर दिया जाएगा तो ऐसे यहीं पर काम में लिया जाता है अपर्चर की तो अपर्चर की बात करें तो आप में सुना होगा F1.7, F1.8 दोस्तों सिंपल में मैं समझाओं आपको तो F1.8 मतलब की जितना नीचे आप चेले जाहिए F1.5, F1.2 एजांपल अपर्चर की मुकाबल एक बड़ा अपर्चर है मतलब की अपर्चर कैमरा के अंतरगत होल जासा होता है एक्जांपल अपर्चर में मैं आपसे बात करूँ तो लाइटिंग अपर्चर कर पाईएगा एक सेटल एक सेटल एक सेटल पीड तो बहुत है सेटल आपका सेटल पीड़ा मतलब की अंतरगत के शर्टल में जयादा लाइट आप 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 आएगी मतलब एक average light आ जाएग इतनी से light जैसे अच्छा प्रोड्यूस हो सगे मतलब आपका जो photo एक अच्छा सा प्रोड्यूस हो सगे आपके अपरचर बहुत बढ़ी है मतलब बहुत चोटी एक्जांपल को तौर पर तौहां पर आपका च्छीदर है थोड़ा सा छोटा होते जाएगा जैसे घरते जाएगे नमर उसमें बढ़ा कहांगे मिस रेफ 1.7 हो गया बन प्रोड्यूस हो गया तो बढ़ते चल गया अपरचर का होल और जैसे यह बढ़ते चल गया मतलब F2 प्वांट हो गया फिर F2 से 4 चला गया F5 चला गया तो आपर परचर का होल हो छोटा हो बढ़ते इसन कारण फोटो जाएदा अच्छा नहीं आपाएगा तो अप्रचर का में काम एक लोग आपका जो लाइटिंग लाइटिंग के आपका फोटो में अच्छा प्रोडियूस करा से की अच्छा ॥ाच्छा लासे कि एक जामपल को तर पर मैं बात अच्छा क्यामे एक रा सेम से कैमरा के अंदर इसका जो परफॉर्म करेंगा तो इसका जो परफॉर्म करेंगा मैं जादा लाइट रहेगा ब्राइट फोटा आएगा इसे अपर्चर चोटा है, मिंस कामरा को जो होल है छोटा है, लेकिन आइसे आपको बता दोस्तों, कैमरा में अपर्चर ही एक बड़ा चीज नहीं होता है, मिंस अपर्चर के कामने के फोटो अच्छा है खराम नहीं हो सकता है, अपर्चर को में लाइट में रोल आदे करता है इक्जाम्पल रूंपल आपक lly बहुत सारे चीज़ होते हैं जिसे के अंतर फोट tabपाале आपको भी आपर्चर भी होता है अपको पम रूपा बड़ा रहेगा, इसे पकर बहुत सारे चीज़ होता है जितना होलमडर हैगा उतना आपको अच्छा लाइटिंग आपर देखेगा अपरचर का एवर काम होदा गर गर्षिक करना चाहते तो आप परचर एक एहां डोल अधा करता है में आपको इग्žामपल देया था आख आक को लिए हैं सामने को ज्यादा दिया करता है मैं आपको आपको अफ्ड़ छुला हूँ आ तो सामने को नहीं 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 देखपाएंग इसलिए में ने कीजा इसलिए को बात करना हूँ वहां पर अच्छा से कर लिया जाएगा तो अब्जेक्ट को फोकस करते हुआ पीछे जो देफ्ट इसको बैक्ग्राउंट जो ब्लर कर दिया जाएगा तो खही न कहीं न कहीं देप सेंसिंग में भी अपर्चर एक हम रोल अधा करता है और मैं आपसे बात क दिखने को मिला ता आपका पांप मॉइल फोन का केमरा बटर परफॉब्ल में प्रफॉंब्ल करें दिखने को मिलता है और जो लेंसे वहां पर आपका परचर फ 2.2 का के मुकारा का चीदर है और यहां पर नहीं पुटति सच प्रफॉण तो आपको बहुत अच्छा प्रफॉर्म कर पाएगा दोस्ते बात आहीं कि यह देखा उगा कि यहां पर आपको परचब देखने को मिलती है आपको यहां से लेकि यहां परचब देखने को मिलता है आपको यहां से लेकि यहां तक आपको दिया रहता है कि उतने में आप अपरचर कर सकते हैं मतलब कि मैनुवली आप अपरचर को उतना से अबर आपको दिया हुआ F2 से लेके F5 तक तो आप पर डिपेंड करता है कि वहां पर कितना अच्छा फोटोग्राफी कर मतलब कि इतना आप अपरचर चाहिए तो आप फिक्स कर सकते है F2-5 था कि आप चाहिए F3 कर लिए F4 कर लिए F2.5 कर लिए F2.5 कर लिए F2.9 कर लिए वो आप पर डिपेंड करता है मैं आप कि DSLR मैंनुवाली चेंज कर सकते है और आप स्मार्फोन के अंदर मैंनुवाली चेंज करना चाहते है अपर्चर को तो यहां पर डूएल केमरा होने की जरूरी मतलब डूएल केमरा होता ता आप कर पाते है इस आप अपर आपर ऑफिसल जो हुआ अपको अपरचर है वोसको अपर बढ़ा सकते हैं लेकिन DSLR और समार्फोन मैं बहुत अंतर है यह आपका भी नहीं का सकते हैं आपको DSLR में आपका F1.6 का अपका smartphone में aperture देखने को मिलदा है और आपका DSLR में F2.0 का यहाँ आपका कभी नहीं कर सकते हैं कि आपका smartphone का camera है बेटर होगा DSLR से हो भी सकता है, जरू इन नहीं होगा, हो भी सकता है क्योंकि मैं आपको पहले ही बताया एक aperture ही एक अहम चीज नहीं है camera के इंतर देखने फिल्म, mega pixel भी एक अहम चीज नहीं है बहुत चीज को देखा जाता है तो आप camera अच्छा होता है एक्जाम्पर दोर पर सबसे बाले चीज़ नहीं होता है तो आपका camera से आने वाला image मतलब camera के दौरा जो प्रोड्यूस किया गया image वो ठीक नहीं देएगा तो दोस्तों यही होता aperture उमीद का तो आपको समय में आ गया होगा कि camera का अंतर जो aperture दिया रहता है वो क्या होता है और यह किस लिए बर्क किया जाता है इसी प्रकारतर वीडियो देखने के प्लिश सब्सक्राब करें में चानल को इस वीडियो में इतना है दोस्तों मिलते हैं आप से नहीं वीडियो में तब तक के लिए जया हिन बंदे मात्रम